Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.
नमस्कार दोस्तों, welcome back to money matters. Nifty के ऊपर क्या भी निकल के आ रहा है, मार्केट में क्या कोई बहुत बड़ी तेजी आने वाली है, क्या मार्केट में कोई बहुत बड़ी और भी मंदी अभी बाकी है, मार्केट क्या कर सकता है, आने वाले समय मार्केट की सिचुएशंस क्या रह सकती है, क्या वैल्यूएशन कंफर्ट आ गया है या फिर अभी और करेक्शन होना बाकी है, पिछली गिरावटों में क्या हिस्ट्री रही है और अब की बार क्या डिफरेंट हो सकता है या वही होने वाला है, इन सारी चीजों का एनालिसिस हम करने वाले हैं। क्या बड़ा पैसा लगाने का समय आ गया है, इन सब चीजों को हम बारीक पॉइंट को समझने की कोशिश करेंगे इस Educational Video में। ध्यान रखिए, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस का वीडियो नहीं है, प्योरली एजुकेशनल कंटेंट है। अगर आप एजुकेशन लेना चाहते हैं, समझना चाहते हैं तो वीडियो को आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। ध्यान रखिए, निफ्टी को लेकर बहुत से मार्केट में रूमर्स चल रहे हैं। जैसे कोई कहते हैं कि निफ्टी 200 ईएमए के पास में है तो यहां से एक बाउंस करके ऊपर जाएगा और निफ्टी जो है एक बड़ी तेजी के लिए तैयार हो रहा है। कोई ये कहेगा आपको कि नहीं, निफ्टी जो है यहां से इन लेवल्स पे आ सकता है 23,300 और उसके बाद में 21,700 800 के लेवल भी टच कर सकता है। कोई आपको ये कहता हुआ मिलेगा कि ये जो कोविड के लोज हैं, सॉरी not Covid लोज, जो इलेक्शन रिजल्ट डे का जो लो है उसको टच कर सकता है, उससे भी नीचे आ सकता है। मुझे कई तरीके से कुछ लोगों ने ये भी कहा कि निफ्टी इन गैप को फिल करने भी आ सकता है। So everything is possible, anything is possible and everything is possible in this market. तो ये सारी चीजें निकल के आती है। अब ये सब देखने के साथ ही हमें ये भी तो देखना पड़ेगा कि क्या वैल्यूएशन कंफर्ट आया क्या निफ्टी में और कितना बड़ा करेक्शन हो गया निफ्टी में जो अब यहां से कोई बहुत बड़ी तेजी बन जाएगी या क्या हो सकता है, वो हम एनालाइज करते हैं। तो करेक्शन की बात करें तो लगभग 10-11% का एक करेक्शन हुआ है, जो कि एक हेल्दी करेक्शन है। कोई बहुत बड़ी गिरावट नहीं आई है, लेकिन स्टॉक की हालत खराब है, स्टॉक्स की हालत खराब है। वो क्यों खराब है उसको भी हम इस वीडियो में एनालाइज करने वाले हैं और निफ्टी की हालत ज्यादा खराब क्यों नहीं है उसको भी हम समझेंगे। लेकिन आपको ये पता चल गया कि यहाँ पे निफ्टी का डाटा क्या रहा है। मैं जरा कुछ चीजें आपको समझाना चाहता हूँ। ये आपने गिरावट तो देख ली, चलिए हम थोड़ा सा इसके पीछे जरा चलते हैं। यहाँ पर हमने ये तो देखा कि ये ग्यारह परसेंट गिरा। पिछली बार निफ्टी जब 2021 से 22 के बीच में करेक्ट हो रहा था, सॉरी 2022 के बाद में जब करेक्ट हो रहा था, अक्टूबर में इसका टॉप लगा था, यहाँ पे अक्टूबर 2021 में टॉप लगा था। उसके बाद यहां तक जब करेक्ट हुआ था, लगभग था यहां पे जून 2022, 22 के आसपास तक का था, जून जुलाई के आसपास तक का ये लो लगा था। तो इस बीच में ये निफ्टी जो है लगभग साढ़े अठारह परसेंट का यहाँ पे करेक्शन कर चुका था। उस साढ़े अठारह परसेंट के करेक्शन के बाद में एक तेजी बनती है। लेकिन अगर आप ध्यान से देखें तो इन्हीं प्राइस के आसपास तक निफ्टी काफी टाइम तक घूमता रहा। लास्ट ये जो पॉइंट टच हुआ था वो 2023 नवंबर में हुआ था। नवंबर 2023 से यहां पर ये टच हुआ था, उसके बाद में गया है। तो अगर आप इसका रिटर्न निकालेंगे तो रिटर्न आप देख लीजिए क्या बना है क्या नहीं। तो ऐसा नहीं कि कोई बहुत बड़ी तेजी रही है, लेकिन एक चीज हमें एक्सेप्ट करनी होगी कि 18-20% भी निफ्टी गिरता है, that is normal, वो बहुत नॉर्मल फेनोमेनल है। तो अगर यहां से 26,000 से हम 18-20% का अगर डाटा लें तो यस वो नीचे आ सकता है और अच्छी खासी 5-6 हजार पॉइंट की गिरावट देखने को मिल सकती है। तो उस 5,000 पॉइंट की गिरावट में बहुत से लोग कह रहे हैं कि ये गैप जो है वो फिल हो सकता है, तो मैं उनको गलत नहीं कह सकता, हो सकता है जब तक डाउन ट्रेंड कुछ भी हो सकता है, लेकिन जैसे ही निफ्टी अप ट्रेंड में शिफ्ट हो जाएगा तो फिर हमें अपने विचार बदलने पड़ेंगे। ये तो रही पहली बात। अभी हम ये नहीं कह सकते कि गैप फिल होगा नहीं होगा क्या होगा, वो हमें नहीं पता।
अब जरा इस वीकली चार्ट को आप जरा ध्यान से देखिए, ये निफ्टी का आफ्टर कोविड का वीकली चार्ट है, ये आपको दिख रहा होगा। अगर इसको आप ध्यान से देखें तो कंटिन्यूअस प्रेशर ऐसा जब भी रहता है ना वीकली चार्ट पे आप ध्यान देखिए, one two three four five six seven, seven week हो गए, सेवन एट वीक्स लगातार डाउन ट्रेंड है। कोई भी एक मेजर हम कह सकते हैं ना कि सपोर्ट मिला हो, रिकवरी का साइन दिखा हो, ऐसा नहीं दिखा है। तो क्यों ना वेट ही कर लिया जाए, क्यों किस बात की जल्दबाजी है कि अभी पैसे लगाऊं, आने दीजिए इंडिकेशन तब लगा लेंगे। मैं तो यही कह सकता हूं कि थोड़ा कोशिश रहना चाहिए, पैसे लगाने हैं तो थोड़ा सा समय है दीजिए, वेट करिए। अभी आगे इस वीडियो में और इंटरेस्टिंग डाटा भी आएंगे, वो भी हम समझेंगे। अगर इसको हम देखें तो देखिए यहां पर तेईस हजार तीन सौ चालीस के आसपास एक सपोर्ट है। ये कौन सा सपोर्ट है? ये इलेक्शन डे वाला सपोर्ट है, इलेक्शन के आसपास का। मैं यहाँ पे लिख देता हूं pre election highs, pre election result high, ये वो वाले हैं। ओके, ये रेजिस्टेंस बने हुए थे, फिर यही सपोर्ट बन के ऐसे गया है, तो इसके आसपास आ रहा है। Let's see क्या होता है। तेईस तीन सौ चालीस के आसपास सपोर्ट है, ये हमें नोट करना है। कोई जरूरी नहीं वहां रुके, हो सकता है और भी नीचे है। अब एक इंटरेस्टिंग डाटा समझिए, यहाँ पे हम लोग मंथली चार्ट कन्वर्ट करते हैं, ध्यान से देखिए। निफ्टी का एक्चुअली डाटा अगर समझेंगे, मैं जब से मार्केट में हूं तब से मैं आपको बता सकता हूं, उससे पहले का मुझे कुछ नहीं पता। दो हज़ार बारह तेरह से मैं मार्केट को देखता हूं, ट्रैक करता हूं, सारी चीजें समझने की कोशिश करता हूं। निफ्टी के लिए एक मैंने ट्रेंड देखा है कि निफ्टी कभी भी एक से डेढ़ साल तक लगातार बुलिश चलता है। मैं यहाँ पे लिखता हूं लगातार बुलिश चलता है। तो जो लोग अभी कह रहे हैं ना कि बहुत बड़ी तेजी बाकी है, अभी बाकी है, आने वाले टाइम की साल डेढ़ साल में बहुत बड़ी तेजी आएगी, उनके लिए है एक से डेढ़ साल जब भी निफ्टी बुलिश हो जाता है, उसके बाद छह से बारह महीने, छह से बारह महीने, मुझे एग्जैक्ट टाइम नहीं पता कितना लेगा वो, छह से बारह महीने निफ्टी या तो बेरिश होता है, ओके, या फिर वो या साइडवेज रहता है, ठीक है। और इस दौरान वो दस से बीस परसेंट का नॉर्मल करेक्शन करता ही करता है, ओके। तो नॉर्मल करेक्शन आता ही है। अगर आप इसको देखना चाहें दो हज़ार बारह तेरह से मैं मार्केट में आप देख सकते हैं, दो हज़ार नौ से भी आप देखेंगे तेजी रही, कुछ महीने अगर लगातार तेजी रह चुकी है, यानी साल से डेढ़ साल अगर वो लगातार तेजी कर चुका है इतने टाइम, तो उसके बाद वो देखिए कई टाइम करेक्शन करता है और कंसोलिडेशन और साइडवेज फेज में चला जाता है। छह से बारह महीने उसमें कम से कम पीरियड होता है, फिर वो वापस निकलता है, फिर वैसी चीजें फॉलो होती है, फिर वैसी, अब उसमें क्रैश भी आ जाते हैं, वो भी आ गए। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो फिर से अपसाइड बनी, वो बारह बारह महीने से डेढ़ साल की फिर अपसाइड बनती है, फिर देखिए वो बारह महीने के आसपास तक फिर से साइडवेज चला गया, मतलब छह बारह महीने फिर वो जाता ही जाता है। कम से कम बताया मैंने, ये ज्यादा भी हो सकता है, अठारह महीने भी हो सकता है। तो निफ्टी का ये चाल चलन ऐसा ही है कि भाई साल डेढ़ साल अगर मैंने अच्छे रिटर्न दे दिए, साल डेढ़ साल दो साल अगर मैं चला हूं, अच्छी तेजी में रहा हूं, तो फिर आने वाले छह बारह महीने मुझे रेस्ट चाहिए, और उस रेस्ट पीरियड में मैं करेक्शन भी करता हूं, करेक्शन के बाद मैं साइडवेज भी होता हूं। अब कोई इसको कहे कि नहीं यहां से यहां बहुत बड़ी तेजी है, नो, ये तेजी नहीं है, ये टोटल ओवरऑल एक करेक्शन और साइडवेज का पीरियड माना जाता है। हमारी लैंग्वेज में मैं इसको साइडवेज और करेक्शन का पीरियड मानता हूं। कोई कह सकता है कि यहां पर ये जो है तो कोई तेजी बन गई बहुत बड़ी, उनको ऐसा लग सकता है। अब सिमिलरली यहाँ पे है कि अगर आप इतने टाइम से एक लगातार तेजी में रहे हो, एक लगातार अगर आपने तेजी की जर्नी देखी है तो बी रेडी कि आप कुछ महीने वहां पे साइडवेज और बेरिश ट्रेंड को देख सकते हैं। इसका मतलब कतई ये नहीं है कि बुलिश नहीं होगा वापस, हो सकता है, लेकिन उसके इंडिकेशन आएंगे, समय लेगा। मेरा तो इतना मानना है कि आने वाले छह महीने के लिए कम से कम हमें कोई बहुत बड़ी तेजी की एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी चाहिए। बहुत बड़ी तेजी का मतलब क्या होता है वो समझिए। यहां पर देखिए, जैसे निफ्टी ने, हम लोग वीकली चार्ट कन्वर्ट करते हैं यहाँ पर, फिर हम मिड स्मॉल की भी बात करेंगे, ध्यान से समझिए। निफ्टी ने जैसे अक्टूबर 2021 में जो करेक्शन स्टार्ट किया था यहाँ पर, तो बहुत से लोगों ने ये जो रिकवरी आई इसमें क्या बोला आपको पता है, नए हाई, नए हाई, बीस हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार, वो ये चालू हो जाएंगे, वो गैंग एक्टिवेट होती है। जैसे अभी बारह हजार वाली गैंग एक्टिवेट हो रखी है कि निफ्टी बारह हजार आएगा, सपने में भी नहीं आएगा। अब देखिए वो ऊपर चला जाता है तो बहुत लोग ओवर एक्साइटेड हो जाते हैं, बट वो ये नहीं समझते हैं कि अभी तक प्रॉपर निफ्टी के पास उतना समय नहीं है कि वो लगातार भाग पाए। वापस देखिए क्या हुआ नीचे, फिर जैसे रिकवरी आई फिर से वो लोग एक्साइटेड हो गए, अब भागेगा, फिर गिरा, फिर देखिए लॉस तोड़ता गया, फिर ऊपर आया, और अब की बार देखिए इसने यहां पर एक प्रॉपर कंसोलिडेशन के बाद नए ब्रेकआउट्स किए, नई तरीके से वो निकलना शुरू हुआ और फिर उसकी जर्नी एक जो शुरू हुई। लेकिन अगर आप ओवरऑल पीरियड को समझेंगे तो ये आपके पास एनफ पीरियड होता है अच्छे शेयर्स को ढूंढने का, क्वालिटी स्टॉक्स को ढूंढने का, उनमें काम करने का, आपको एनफ टाइम मिलता है। ऐसा नहीं कि आप कोई बहुत जल्दी मचाएं। यहां से यहां की इतनी सी रिकवरी देख के बहुत से लोग अले मौका गया हाथ से, ओहो जिंदगी भर की मतलब पूछो मत अपॉर्चुनिटी थी, एक बार मिली थी गई। ऐसा कुछ नहीं होता है। रिलैक्स माइंड से सोच के देखिए, चीजें आराम से आपको समझ आएगी कि आपके पास एनफ टाइम होगा। ऐसा कभी नहीं होगा कि ये भाव आपको देख लिया और आप सोच रहे हो कि वो भाव नहीं मिलेंगे, मिलते हैं, वो भाव भी वापस मिलते हैं। तो कोई भी जल्दबाजी से बचने की यहाँ पे इंडिकेशन निफ्टी ने पहले भी बताए हैं और अभी भी नजर आते हैं कि कोई भी जल्दबाजी से एक बार बचना चाहिए। यहाँ से कोई रिकवरी आती है तो हमें ओवर एक्साइटेड नहीं होना। लेकिन एक चीज और भी नोटिस करनी है, यहाँ डेली चार्ट पे चलेंगे, फिर वैल्यूएशन की बात करेंगे। इसको समझिए, जब तक निफ्टी 24,525 के नीचे है, यहाँ पे ध्यान से देखिए 24,525 के नीचे है, तब तक निफ्टी में कोई बड़ी तेजी की उम्मीद करना मेरे हिसाब से थोड़ी सी जल्दबाजी होगी। बाकी स्टॉक चल सकते हैं, स्टॉक की जर्नी अलग है, निफ्टी की अलग है, लेकिन कोई बहुत बड़ी तेजी की उम्मीद मैं फिलहाल नहीं कर रहा हूं। लेकिन ये पता है अब आने वाले कुछ महीने तक निफ्टी को आराम देना चाहिए, यहाँ पे कोई बड़ी बैट लेने से पहले सोचना चाहिए। मेरा तो यही विचार है। बाकी अगर मार्केट चलता है तो बहुत अच्छी बात है, अपने पैसा ही बनेगा। आगे समझिए इसको, यहाँ पर अब मैं कुछ डाटा आपके सामने प्रेजेंट करना चाहता हूं, इसको जरा ध्यान से समझिए। दिस इज द डाटा. यहाँ पे आपको दिख रहा होगा निफ्टी का P ratio, Nifty P ratio है और निफ्टी का पी का चार्ट है, इसको जरा समझिए। ये वन ईयर का है। चलिए हम सबसे पहले वन वीक का करते हैं ताकि आज की निफ्टी की पी देख लेते हैं। तो निफ्टी की जो आज की यहाँ पे पी हमारे पास निकल के आती है, दैट इज यहाँ पे हमारा वैल्यूएशन और ये प्राइस, हाँ Twenty one sixty five, twenty one rupees sixty five पैसा, ये हमारी निफ्टी की पी है आज की डेट की, और ये चौदह नवंबर की लास्ट पी आपको पता चल रहा है, यानी निफ्टी इक्कीस के पी पे ट्रेड कर रहा है। आइए जरा पीछे चल के देखते हैं। वन मंथ में आप देखिए कि निफ्टी का डाटा कैसा रहा है, थ्री मंथ में आप देखिए निफ्टी का डाटा कैसा रहा है, वन ईयर करके देखते हैं कैसा रहा है। अगर वन ईयर पे जाएं तो एक इंटरेस्टिंग चीज आप देखने को मिलेगी कि यहां पर निफ्टी ने लगभग, यहां अगर हम जाएं जो इलेक्शन डे वाले दिन था वहां पे लगभग बीस इक्कीस के आसपास ही पी के आसपास आके रुका था और वहां से एक बाइंग कंफर्ट लोगों को मिला था। कोई जरूरी नहीं वहां मिला तो अब की बार भी मिलेगा। अगर हम और पीछे जाएं तो हम डाटा देखना चाहें निफ्टी का, तो जो वो करेक्शन आ रही थी निफ्टी में, ये वाली जो अठारह हज़ार से करेक्शन चालू हुई थी, इसमें अगर हम देखेंगे तब भी निफ्टी ने लगभग नाइन, एटीन नाइनटीन के बीच में पी के आसपास एक सपोर्ट लिया था, यानी कि एटीन से नाइनटीन की देख सकते हो आप, जून सत्रह दो हज़ार बाईस वहां पे एक सपोर्ट लिया था, पी वैल्यूएशन आते ही वहां पे बाइंग शुरू हो गया, यानी अठारह बीस के बीच में अगर पी मिल जाती है निफ्टी की तो एक बाइंग शुरू होती है, मैं पता चला। अब आइए जरा और पीछे चलते हैं, यहाँ पर कुछ इंटरेस्टिंग डाटा है, ध्यान से समझना। अगर हम कोविड वाले टाइम के पास जाएं तो मैं इसको थोड़ा सा आपके साथ प्रेजेंट करना चाहूँगा। लग जा मेरे भाई, हाँ आजा आजा आजा। चलिए इसको थोड़ा सा जूम करते हैं, यहाँ पे आपको पिक्चर परफेक्ट देने की कोशिश है। हाँ यहाँ पर ये देखिए, निफ्टी कोविड के टाइम पे जब मार्केट क्रैश हुआ था तब निफ्टी की पी पहले तो काफ़ी ऊपर चल रही थी, बहुत ऊपर की पी थी, वो पी करेक्ट होते हुए अगर आप देखना चाहें तो देखिए सत्रह पॉइंट फाइव एट, यानी कि लगभग सत्रह से अठारह के बीच में क्रैश के टाइम पे। तो अगर निफ्टी की पी अभी की डेट में आपको अठारह के आसपास मिल जाए, बीस के आसपास मिल जाए, तो समझिएगा कि वहां पे वैल्यूएशन कंफर्ट आने बड़े प्लेयर्स को शुरू हो जाएंगे। इट इज नॉट लाइक कि वहां से कोई बहुत बड़ा मूव बन जाए, उसके लिए चार्ट देखने होंगे, लेकिन आप अलर्ट हो सकते हैं कि भाई अब पी अठारह बीस के आसपास आ गई तो अलर्ट हो जाओ। अभी इक्कीस के आसपास चल रही है तो कोई बहुत ज्यादा दूर नहीं है, एक हल्का सा करेक्शन अगर यहां से पांच सात दस परसेंट का और हो गया मार्केट में, सो अब आप सोच सकते हैं कि फिर एक पी कंफर्ट के हिसाब से वैल्यूएशन तो मिलता है, ये हमें पता होना चाहिए। तो ये चीज़ डाटा हमें पता चला। अब जरिए जरा स्मॉल कैप और मिड कैप को भी देखा जाए। अगर मैं स्मॉल कैप के डाटा के ऊपर जाता हूं, so look at this, this is the small cap data. यहाँ पे आप देखेंगे this is Nifty small cap hundred price to earning ratio. आइए यहाँ पे इसको समझने की कोशिश करिए। मैं इसका पाँच साल का एवरेज पी लगाता हूँ, या सॉरी पाँच साल का पी लगाता हूँ। अभी की डेट में जो करंट पी चल रही है दैट इज अराउंड थर्टी थ्री थर्टी फोर. ये अगर आप देखना चाहें तो थर्टी थ्री के आसपास अभी current P small cap index की चल रही है, निफ्टी स्मॉल कैप हंड्रेड की। अब एक बार ध्यान से मेरी इस बात को समझिएगा, यहां पर देखिएगा, इसको जरा समझिए। इसका दो साल का एवरेज पी रेशियो जो है वो आप देखिए यहाँ पे। चलिए इसको मिटाते हैं यहाँ से। लुक एट दिस, ये दो साल का एवरेज पी रेशियो जो है ना, इसको आप समझिए, ये मेन सेंटर है, एवरेज पी रेशियो है, और वहां से आप कितने ऊपर आगे ट्रेड कर रहे हो वो आप खुद देखिए। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, इसको जरा समझने की कोशिश करिए, कोशिश करता हूँ डाटा आपके सामने प्रेजेंट कर पाऊँ। तो अगर यहाँ पे देखें तो दो साल का निफ्टी का एवरेज पी रेशियो 24 का है और आज आप 33 पे हो तो ओवर वैल्यूएशन है, यहाँ पे दिख रहा है। करंट पी 33 के, दो साल का लो पी लगा था 15 का, और अगर आप देखें दो साल का हाई पी है छत्तीस का, तो अगर आप उस अपर एज के आसपास चल रहे हो तो आपके वैल्यूएशन कंफर्ट तो नहीं है। अगर इसी को मैं पांच साल पे यहाँ देखना चाहूँ, सो लुक एट दिस, अगर मैं पांच साल पे कन्वर्ट करूं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ से भी ये थोड़ा ज्यादा ट्रेड होता हुआ दिख रहा है हमें, यानी कि यहाँ पे भी वैल्यूएशन कंफर्ट उतने नहीं आए हैं। इसको भी समझिए। यहां पर देखिए पांच साल का एवरेज पी रेशियो भी लगभग 27, 26 के आस, 27 के आसपास और आप 33 पे चल रहे हो, तो यहाँ पे भी आपको वैल्यूएशन कंफर्ट नहीं है। अगर मैं इसको यहाँ पे नीचे लाके भी आपको दिखाना चाहूँ, जस्ट लुक एट दिस, अगर आप समझना चाहें इसको तो ध्यान से देखिए। यहाँ पे हम आते हैं और इसको एक बार समझने की कोशिश करिए। ये पांच साल का आपका पी रेशियो का चार्ट, तो ये भी देखने में हमें पता चलता है कि आप काफी हाई पे ट्रेड कर रहे हैं, नीचे ट्रेड नहीं कर रहे, तो आपकी पी वैल्यूएशन काफी हाई है। मैं आइडिया लगा। एक बार मिड कैप का चार्ट यहाँ पे ओपन करते हैं। Look at this, this is the Nifty mid cap price to earning ratio. इसको भी अगर आप देखेंगे, मैं पांच साल का डाटा लगाता हूं आपके सामने, और ये नीचे हमारे पास पी रेशियो का चार्ट है और ये वो वाला है हमारा जो निफ्टी स्मॉल मिड कैप का चार्ट है। अगर आप इसको देखना चाहें तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूं, तो अगर आप पी रेशियो को देखेंगे तो दैट इज अराउंड फोर्टी, चालीस रुपए की पी चल रही है, मतलब एक रुपया कमाने के लिए आपको मिड कैप में चालीस रुपए लगाने होंगे। इसको एक बार यहां और समझने की कोशिश करिए। मैं यहाँ पे कुछ लगाता हूं निफ्टी मिड कैप का, ये यहां पर प्राइस टू अर्निंग लगा हुआ है, इसको समझने की कोशिश करिएगा। This is the price to earning, और इसको हम यहाँ पे देखते हैं। अगर मैं एक साल का प्राइस टू अर्निंग देखूं पैंतीस का है, अभी कहां चल रहा है महाराज, चालीस पे चल रहा है, तो यानी एक साल के एवरेज से भी ऊपर है। कायदे से पांच साल का एवरेज देखना चाहिए, तो पांच साल का एवरेज पच्चीस के आसपास आता है। पच्चीस तीस के बीच में अगर एवरेज है और आप काफी ऊपर चल रहे हो चालीस पे, तो किसी तरीके से वैल्यूएशन कंफर्ट नहीं है। अब निफ्टी स्मॉल कैप और मिड कैप के जरा चार्ट समझने की कोशिश करिएगा, आपको बेटर पिक्चर मिलेगी और आप जान पाएंगे कि एक्चुअल में हो क्या रहा है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ निफ्टी स्मॉल कैप हंड्रेड का चार्ट, इसको एक बार आप ध्यान, जरा ध्यान से समझिएगा, आपको आइडिया लगेगा। Look at this, this is Nifty small cap hundred chart. यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे ये भी टू हंड्रेड ई एम ए के आसपास आ चुका है। और अगर इसको आप समझना चाहें, चलिए मैं इन सारी लाइंस को हटाता हूँ, ध्यान से देखिए, ये एक बड़े सपोर्ट एरिया को तोड़ने की कोशिश करता हुआ नजर आ रहा है, इवन साफ साफ तोड़ रहा है, यानी यहां से कोई इमीडिएट रिकवरी आ गई तब तो ठीक है, जिसके चांसेस काफी कम है, अदरवाइज अभी वैल्यूएशन कंफर्ट आने में थोड़ा समय है, यानी ये भी थोड़ा साइडवेज टू नेगेटिव हो सकता है और बेरिश ट्रेंड की तरफ जा सकता है। कोई ऐसा नहीं बहुत बड़ा बेरिश ट्रेंड होगा, लेकिन साइडवेज टू नेगेटिव के इंडिकेशन तो आ चुके हैं, बाकी हमें धीरे धीरे पता लगता रहेगा। तो इतनी डाटा, इतनी डाटा क्लियर होनी चाहिए हमारे सामने। इसको एक बार वीकली क्लियर करते हैं, ध्यान से देखिए। अगर वीकली चार्ट भी आप देखेंगे ये लगातार अप ट्रेंड में रहा है और स्मॉल कैप में बीच में करेक्शन आने चाहिए, ऐसे करेक्शन आने चाहिए जो नहीं आए हैं। ध्यान से समझिए इसको, यहाँ पे अच्छा खासा बुल्स ने कोशिश किया था होल्ड करवाने का, अभी भी कर रहे हैं, लेकिन किसी भी तरीके से इन लेवल्स के नीचे सस्टेन करना स्मॉल कैप के लिए अच्छा नहीं होगा, वो फिर वैल्यूएशन कंफर्ट नहीं आएगा और स्मॉल कैप के लिए एक बार दिक्कत आ सकती है। यानी स्मॉल कैप कंपनीज में अगर आप पैसा लगा रहे हैं तो सावधानी से लगाएं। इसका मतलब ये नहीं कि कोई स्टॉक चलेंगे ही नहीं, हो सकता है पूरा मार्केट ही चल जाए, लेकिन आप अच्छी कंपनियों में ही पैसा लगाएं जहां वैल्यूएशन अच्छी है। ये पचास साठ की पी वाली जो कंपनीज है वहां पे उस टाइप के वैल्यूएशन कंफर्ट हो तो ही पैसे लगाए, वरना बच के रहे थोड़ा सा। इसको आप समझिए। अगर मैं यहीं पे आपके सामने निफ्टी मिड कैप का डाटा करूं तो इसको भी आप समझिए।
This is mid cap hundred data, इसको एक बार समझने की कोशिश करिए और हम डेली चार्ट कन्वर्ट करते हैं। ध्यान से देखिए, ये भी 200 ईएमए के पास सपोर्ट ले रही है, तो ये कोई संजोग नहीं है। चलना है तो यहाँ से चल जाओगे, वरना एक बार की दिक्कत होगी। और मेरे को लगता है कि साइडवेज टू नेगेटिव ट्रेंड ज्यादा हो सकता है। अगर यहाँ पे भी आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि एक एरिया में बहुत टाइम से ये सपोर्ट बना हुआ था, इस सपोर्ट रेंज को तोड़ा जा रहा है, इवन क्लियर तोड़ा गया है और वो वीकली क्लोज भी उसके नीचे आ चुकी है, तो एक बार नेगेटिव है, ये हमें समझना होगा। बट that doesn't mean कि सारी कंपनियां ही बेकार हो गई है, अच्छे मौके मिलेंगे, बट पैसे लगाने से पहले सोचिए। मेरा कहने का मतलब ये नहीं है कि पैसे मत लगाइए, मेरा कहने का मतलब है कि थोड़ा कोशिश हो जाइए और कोशिश होकर पैसे लगाइए। वैल्यूएशन कंफर्ट उतना नहीं है। अगर आप वैल्यूएशन वाइज जाते हैं, चार्ट वाइज जा रहे हैं, that is totally different thing, लेकिन अगर आप वैल्यूएशन वाइज सोचना चाह रहे हैं तो वैल्यूएशन कंफर्ट थोड़ा सा कम आ रहा है, इस बात को समझने की कोशिश करिए। कोई भी तरीके से जंप करने की कोशिश मत करिए, फंड को रिजर्व रखिए। देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, फंड आप रिजर्व रखिए, क्यों, मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहूँगा। देखिए कोई बंदा होता है जिसको ये रिग्रेट नहीं करना यहाँ पर पैसा लेके कि यार कहीं ऊपर भाग गया तो मेरे दिक्कत हो जाएगी, मैं तो ले ही नहीं पाया, मैं उसी चीज़ को सोचता रहूँगा कि यहाँ लेने का मौका था मैं ले नहीं पाया और खुद को कोसता रहूँगा। एक वो बंदा होता है, उसकी अपनी चॉइस है। एक मेरे जैसा होता है, मेरे जैसे बंदे की थिंकिंग क्या है कि हमें पैसे लगाने हैं लेकिन एक फंड रिजर्व रखना है, जो बड़ा फंड है वो रिजर्व रखेंगे, जिसके बेसिस पे मैं ट्रेडिंग करता हूं वो रिजर्व रहेगा। क्यों? मैं थोड़ा सा महंगा लेने को तैयार हूं, बट लेंगे इंडिकेशन के बाद। मैं थोड़ा सा महंगा लेने को तैयार हूं, लेंगे इंडिकेशन के बाद, क्योंकि बिना इंडिकेशन मैं नहीं ले सकता। कारण क्या है, अगर मैंने अपना सारा फंड यहां डाल दिया तो फिर ये नीचे आया, तब मैं क्या करूंगा, तो इमरजेंसी के लिए मुझे कुछ सोच के तो रखना पड़ेगा, और मैं बड़ा फंड अभी फिलहाल डालने के मूड में नहीं हूं। ये आपको समझना होगा कि बड़ा फंड डालने वाले इंडिकेशंस नहीं है, बस इस बात का ध्यान रखिए। कंपनी अच्छी अगर मिलती है तो उनको देखते रहिए, बट वैल्यूएशन कंफर्ट चेक करिए। मिड कैप स्मॉल कैप कोई बहुत बड़ी तेजी के लिए तैयार नहीं है। अगर हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं ना कि आने वाले एक साल में डबल हो जाएंगे, कुछ नहीं होने वाला है, परेशान भले ही हो जाओ। क्यों, इसका रीजन मैं आपको यहाँ समझाता हूँ। ये कोई मजाक नहीं होता कि मिड स्मॉल या मिड स्मॉल ऐसे हर साल डबल हो जाए। यहाँ पे देखो, लास्ट ईयर मई के अंदर मिड कैप जो है वो इकतीस हजार पे ट्रेड कर रहा था, इकतीस हजार बत्तीस हजार के आसपास। अगर वही मिड कैप यहाँ पर अभी साठ हजार बासठ हजार का लेवल टच करके है, साठ इकसठ हजार का, मजाक है क्या यहाँ से आप एक लाख कर लोगे इसको? मजाक समझ रखिए यार कि एक साल में ऐसा हो जाएगा। अरे रुकना पड़ेगा, टाइम लगेगा, मजाक नहीं है वैल्यूएशन नाम की चीज। आपने लगातार इतनी तेजी देखी है तो वो करेक्ट होंगे। वहां पे आपको ये सोचना पड़ेगा कि मुझे अगर पैसा लगाना है तो बहुत सॉलिड किसी के फंडामेंटल्स है, बहुत सॉलिड किसी के रिजल्ट्स हैं, उसके बाद अगर वहां मोमेंटम बन रहा है तो मैं पैसा लगाऊं, या फिर कुछ उतना ही पैसा लगाऊं जितने पैसे को मैं अभी और नीचे देख सकता हूं। अगर मैं नीचे जाता हुआ नहीं देख सकता तो मुझे बड़े पैसे लगाने से थोड़ा सा बचना चाहिए, थोड़ा सा कंफर्ट आने दीजिए, चीजें ठीक होगी तो यहां भी इंडिकेशन आएंगे। मेरा कहने का बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि मार्केट कभी नहीं चलेगा, मेरा कहने का मतलब ये है कि अभी थोड़ा कोशिश रहिए, जल्दी मत करिए। बहुत जल्दी में आप पैसे लगाने में हो तो मार्केट नहीं चलेगा, क्योंकि जब तक आप लोगों के अंदर ये कॉन्फिडेंस रहेगा ना मार्केट ऊपर जाएगा, मार्केट ऊपर जाएगा, मार्केट रुकेगा, आपके कॉन्फिडेंस को तोड़ेगा। जब ये चीजें सुनने को मिलेगी ना कि यार कहीं नहीं लगाना मार्केट में तो चलता ही नहीं है, मार्केट चलता ही नहीं है, तब जाके मार्केट अपना चलना शुरू करता है, तब उसका रूप निकल के आता है। जब तक लोग ये सोचते हैं ना आने दो नीचे हम तो ले लेंगे, आने दो नीचे हम तो ले लेंगे, अथाह पैसा किसी के पास नहीं है, तो एक लिमिटेड अमाउंट है, उसकी प्लानिंग जरूर करिए। मेरे कहने का मतलब सिर्फ इतना ही है। इसको एक बार स्मॉल कैप पे भी समझ के समझने की कोशिश करिए। मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँगा इसको जरा देखिए, निफ्टी स्मॉल कैप 100, ध्यान से देखिए। आपने ये अथाह तेजी देखी है ना, तो इस तेजी के बाद में कुछ थमने दीजिए। हो जरूरी नहीं कि निफ्टी स्मॉल कैप और मिड कैप बहुत बड़ी गिरावट करे, नहीं करते तो साइडवेज होने दीजिए, थोड़ा टाइम रुकने दीजिए, फिर ले लेंगे, देख लेंगे ना क्या होता है। लेकिन जल्दीबाजी में मेरा कहने का मतलब है कुछ नहीं करना चाहिए। ये मेरी तरफ से आपको सिंपल जो एनालिसिस थी वो मैंने प्रेजेंट करी है, वैल्यूएशन वाइज भी और जो चार्ट वाइज भी निकल के आ रहा है वो मैंने आपके सामने प्रेजेंट किया है। आई होप आपको वीडियो पसंद लगा होगा। पसंद आया है तो लाइक चैनल को कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसी एनालिसिस अगर आप सीखना चाहें तो वेब एनालिसिस में जुड़ सकते हैं हमारे साथ पर्सनली। उसके लिए इस नंबर पर संपर्क करके आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। वेब एनालिसिस एक personal one to one training program है जहां एक समय में एक इंसान मेरे साथ सीखता है। अगर आप सीखना चाहें इस नंबर पर संपर्क करके रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। और साथ में इस बात का आप डेफिनेटली ध्यान रखिए कि आप अकाउंट ओपनिंग कराना चाहते हैं डीमैट अकाउंट की, तो आप हमारी हेल्प ले सकते हैं। हमें इस नंबर पर आप डेफिनेटली व्हाट्सअप करिए, पूछिए कि भाई हमें डीमैट अकाउंट खुलवाना है। मंडे टू फ्राइडे हमारी टीम एक्टिव रहेगी, आपको हेल्प कर देगी कि भाई आपके लिए कौन सा डीमैट अकाउंट अच्छा रहेगा कौन सा नहीं, वो आपको प्रॉपर गाइड करेंगे। तो आप डेफिनेटली हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं और चैनल के ज्वाइन बटन पर क्लिक करके भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। वेब एनालिसिस के लिए दिए गए नंबर है, इन पे व्हाट्सअप करना ना भूलें। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।